नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, इस जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है अपने आप को जानने की चेष्टा, स्वयं को जानना, स्वयं के साथ रहना, स्वयं का अवलोकन और स्वयं के भीतर विराजमान उन श्वासों का आनंद लेना, ये जीवन का सबसे अनमोल विषय है। पहचानो इस पंच तत्व के चोलों में उन श्वासों को जिनकी वजह से आपका जीवन है। जब श्वासों के इस मोल को पहचान लोगे ना, जब श्वासों के भीतर में प्रवेश करोगे तो इन आने जाने वाली श्वासों का रहस्य का पर्दा उठेगा और तब समझ में आएगा कि जीवन कितना अनमोल है। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, बात करते हैं 3 मई 2022 की राशिफल और पंचांग। आज का पंचांग वैशाख शुक्ल पक्ष की द्वितीय तृतीया, विक्रम संवत दो हजार उनासी वैशाख मास की 20 प्रविष्ट है, शक संवत उन्नीस सौ चवालीस वैशाख 13, तदनुसार मंगलवार 3 मई 2022 आज अक्षय तृतीया है और संपूर्ण राष्ट्र को अक्षय तृतीया की हार्दिक शुभकामनाएं। अक्षय तृतीया को अबूझ मुहूर्त होता है, कोई भी कार्य अक्षय तृतीया को प्रारंभ कर सकते हैं। साथ सूर्यकालीन तिथि अक्षय तृतीया, तिथि का समाप्ति काल 4 मई सुबह सात बजकर बत्तीस मिनट पर है। सूर्यकालीन योग शोभन योग है। योग का समाप्ति काल शाम चार बजकर सोलह मिनट, अगला योग अतिगंध होगा। सूर्यकालीन करण है तैतिल करण, करण का समाप्ति काल शाम छह बजकर तेईस मिनट, अगला करण गर होगा। सूर्यकालीन जो नक्षत्र है वो रोहिणी नक्षत्र है और नक्षत्र स्वामी चंद्रमा है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो 4 मई सुबह तीन बजकर अट्ठारह मिनट के आसपास है। यानी चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण करेगा और रोहिणी नक्षत्र का स्वामी स्वयं चंद्रमा ही है। चंद्रमा वृषभ राशि में है। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन मेष लगन, लगन में सूर्य देव और राहुदेव, चंद्रदेव, बुध देव वृषभ राशि, मंगल देव, शनिदेव कुंभ राशि, बृहस्पति देव, शुक्रदेव मीन राशि और केतु देव तुला राशि। यह है आज का ग्रह योगायोग और इसी आधार पर मैंने आज का राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। अवधि तिरपन मिनट है और ये तिरपन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करिए और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि विष्णु को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौकड़िया सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक, अमृत का चौकड़िया दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट तक, शुभ का चौकड़िया दोपहर तीन बजकर अड़तीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। आज का राहु काल दोपहर 3 बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी और मर्जी आपकी है। पश्चिम दिशा की यात्रा ठीक मानी गई और आज के दिन यात्रा पर जाने से पहले गुड़ का सेवन करके यात्रा पर निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थिति और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करिए, यात्रा से घर से निकलने से पहले सर्वप्रथम सात कदम पश्चिम दिशा की ओर जाएं। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, यात्रा में कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। है आज आपका जन्मदिन या फिर आपकी शादी की सालगिरह है तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। तीन मई आपका जन्मदिन, तो आपका मूलांक तीन है और आपके जीवन में कहीं न कहीं अंक तीन का कुछ महत्व जरूर होगा। मूलांक तीन का जो स्वामी ग्रह है वो बृहस्पति है और मूलांक तीन पर बृहस्पति का प्रभाव होने के कारण आप बुद्धिमान और बहुत ही प्रतिभा संपन्न व्यक्ति है। आप पूरी क्षमता और ईमानदारी से काम करते हैं और समाज में प्रमुख पदों पर विराजते हैं। आप बुजुर्गों का सम्मान करते हैं, हमेशा न्याय के लिए लड़ते हैं। अपनी बौद्धिक कुशलता के दम पर आप जीवन में बहुत तरक्की करते हैं। आपका स्वभाव बहुत कोमल है, आप दूसरों के प्रति नरम रवैया अपनाते हैं। जीवन में स्वस्थ रहने के लिए आपको गरिष्ठ भोजन से बचना चाहिए। आपके लिए मूलांक एक, मूलांक तीन, मूलांक चार वाले व्यक्ति बड़े महत्वपूर्ण हैं। एक मूलांक, तीन मूलांक और चार मूलांक वाले व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण रहेंगे। नमस्कार। ये कुछ बातें थी आपके बारे में। मूलांक तीन को जीवन में सफलता पाने के लिए अद्भुत उपाय बताए हैं आज के वीडियो में, महा उपाय के वीडियो में, वो जरूर आपको देखना चाहिए। उन उपायों को सहारा लेकर अपने जीवन को सहज और सरल बना सकते हैं। नमो नारायण। बात करते हैं ज्योतिषी सूत्र की। हर रोज एक सूत्र की चर्चा करता हूं और बहुत अद्भुत है ये सूत्र। यदि आपको थोड़ा बहुत ये पकड़ में आ जाए और आप अपनी जन्म कुंडली में देखना शुरू कर देंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। जातक के जन्मांग दसम भाव यानी कर्म स्थान में सूर्य देव और राहु देव एक साथ विराजमान हो और उन पर शनिदेव की दृष्टि पड़ रही हो तो ज्योतिष ऐसा कहता है कि ये अच्छा योग नहीं है, चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। और संभव है कई बार ये देखा गया है कि अपमानजनक स्थिति भी होती है। दसम भाव में यदि सूर्य देव हो, मंगल देव हो, राहु विराजमान हो और इन पर शनिदेव की दृष्टि हो, तब भी तब भी जीवन काल में मान सम्मान को लेकर अवश्य चिंता का विषय नजर आता है। कानूनी मसले अटकते हुए नजर आते हैं। कानूनी मामलों में सावधानी बरतनी चाहिए। अब ऐसा है तो आप क्या करें? तो आपके लिए बहुत सुंदर उपाय है लिंगाष्टकम। भगवान शिव का अद्भुत स्त्रोत है लिंगाष्टकम। लगातार 40 दिन हर रोज तीन पाठ लिंगाष्टकम के करने के बाद भगवान शिव के शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। और ये करके देखेगा कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। अब बात करते हैं आपके राशिफल की। और ये जो राशिफल है ये आपके नाम राशि, आपके चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों, ये राशिफल सबके लिए। और सबसे पहले मेष राशि, दूसरे भाव में चंद्रमा, चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है।
गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि आज का दिन आपके लिए सहज रहेगा, काम बनेंगे, परेशानी से मुक्ति मिलेगी। स्वयं का परिश्रम और मित्रों के सहयोग से आर्थिक अवरोध को दूर करने में आप सफल होंगे। कार्य स्थिति सामान्य रहेगी। पारिवारिक रिश्तों को थोड़ा सा महत्व दे दिया तो रुके हुए काम भी बनेंगे, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ भी होगा, समाज में आपका वर्चस्व भी रहेगा। बस एक बहुत जरूरी बात है, बोल अमोलक बोल, हिये में तोल पीछे बोल। शब्दों का चयन अच्छा होना चाहिए साथी। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में मनन को सफलता और अवसर का संकेत नजर आ रहा है। व्यर्थ के भटकाव से बचना चाहिए। समय एजुकेशन और कैरियर के दृष्टिकोण से अच्छा संकेत दे रहा है। क्या करें? कानून के दायरे में रहकर कार्य करें। क्या ना करें? अनावश्यक लोगों से जो गैरकानूनी काम करते हैं या अनैतिक संबंधों के साथ न रहें तो अच्छा रहेगा। ऐसे लोगों से दूर रहें। शुभ अंक सात, शुभ रंग लाल। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। मेष राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार गुड़ गरीब निर्धन सफाई कर्मचारी वृद्ध महिला को दान में देंगे, कष्ट और परेशानियां कम आएगी। नमनन बात करते हैं वृषभ राशि, लगन भाव से चंद्रमा और लगन भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर अनुकूल, साहसिक कार्य में सफलता हासिल करेंगे, नए व्यवसायिक अनुबंध प्राप्त होंगे और वो लाभप्रद साबित होंगे। कार्य में सफलता, मनोवांछित अवसरों की प्राप्ति और आत्मबल अच्छा रहेगा। आज घर गृहस्थी का जीवन जो है, पारिवारिक जीवन जो है, दाम्पत्य जीवन जो है, वो बड़ा अनुकूल रहेगा और पास पड़ोस से संबंध भी सुधरेंगे। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, अपने आप को सहज रखना बहुत जरूरी। तनाव को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है, काम पर ध्यान देना है। अवसर बहुत अच्छा है, चाहे कैरियर हो चाहे एजुकेशन, नए अवसर मिलेंगे और सफलता में चार चांद लगेंगे। बस अपने आप को सहज रखें। क्या करें? उचित समय इसका लाभ जरूर उठाएं, परिश्रम करें, मेहनत करें, सफलता मिलेगी। क्या ना करें? किसी के साथ भी दगा ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत दे रहे वृषभ राशि वालों। प्रातःकाल नित्य क्रम स्नान उपरांत किसी भी माई के मंदिर में, माँ भगवती के मंदिर में देसी कपूर भेंट करना बड़ा शुभ रहेगा। नमनन बात करते हैं मिथुन राशि, बारहवें भाव में चंद्रमा और बारहवें भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। आज मन का स्थिर रहना बहुत जरूरी है। कोई भी निर्णय हो धैर्य और संयम से लेना बहुत जरूरी है। कामकाज, नौकरी, परिवार, समाज में जल्दबाजी में कोई निर्णय लेंगे तो कष्ट की प्रबल संभावना है, क्योंकि सितारों की चाल प्रतिकूल है। कार्य व्यवसाय में रुकावट, धोखे की प्रबल संभावना है, खर्चा अधिक होगा और परिवार में संतान संबंधी समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है। यात्रा में हानि है भाई, डरा नहीं रहा हूं, सावधानी अपेक्षित है, बता रहा हूं। आप विद्यार्थी है, युवा है, दोनों को आज थोड़ी सी एजुकेशन और कैरियर के मामले में सावधानी बरतनी पड़ेगी। अपने स्वभाव में धैर्य रखना होगा और अपने अधिकारियों से संबंध बनाकर रखना होगा, अन्यथा परेशानी है। क्या करें? कोई काम ऐसा नहीं करे जिससे कि मान सम्मान की चिंता हो। सामाजिक मर्यादाओं का पालन बहुत जरूरी है। क्या ना करें? अपनों से कटु वचन ना बोले। शुभ अंक एक, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में केवल 45% लाभ का संकेत दे रहा है। मिथुन राशि वालों, प्रॉब्लम तो है। ओम गं गणपतये नमः, इस मंत्र का जाप करना अति कल्याणकारी रहेगा। और बात करते हैं कर्क राशि की। एकादश भाव में चंद्रमा, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। गोचर उत्तम है। कारोबारी समझौते और वार्तालाप आपके हित में होंगे और धन की प्राप्ति के अच्छे अवसर मिलेंगे और आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपसे बड़े जो भाई बंधु हैं उनके सहयोग से जमीन जायदाद संबंधी लाभ भी होगा। महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने में उनका बड़ा योगदान रहेगा। वर्चस्व बढ़ेगा। आप नौकरी में हैं या आप राजनेता हैं या प्रशासनिक अफसर हैं, उचित अवसर का लाभ मिलेगा और पदोन्नति हो सकती है या कोई नई जिम्मेवारी भी आपको मिल सकती है। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं। नक्षत्र गणनाओं की बात करूं तो माता पिता की आज्ञाओं का पालन करना, उनके अनुसार चलना, गोचर इस बात का संकेत है कि एजुकेशन हो चाहे कैरियर, उत्तम फलों की प्राप्ति होगी। वे विद्यार्थी जो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए शुभ अवसर आज प्राप्त होंगे। मेडिकल के क्षेत्र में भी अच्छा मौका मिलेगा। क्या करें? धन और समय का सदुपयोग बहुत जरूरी। क्या ना करें? अपनों की इच्छा का अनादर ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं कर्क राशि वालों। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ये मंत्र का जाप दिन भर करिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमनन बात करते हैं सिंह राशि की। दसम भाव में चंद्रमा और दसम भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है और रोहिणी नक्षत्र का स्वामी अश्वम चंद्र देवी है, तो समय उत्तम है। काम काज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, वर्चस्व, स्टेटस में वृद्धि के अच्छे अवसर मिलेंगे। तनाव और कष्टों से छुटकारा मिलेगा। बुद्धि और विवेक से सोचे हुए कार्य सफल होंगे और कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में अनुकूल परिवर्तन से प्रगति का मार्ग भी प्रशस्त होगा। परिवार में खुशियों का वातावरण और शुभ समाचार प्राप्त होंगे और यात्रा बड़ी सुखद रहेगी। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के दृष्टिकोण से उत्तम फलों का संकेत नजर आ रहा है। हैं आप नौकरी में तो मनोनुकूल प्रमोशन या मनोनुकूल परिवर्तन की संभावना है। यदि आप कोई काम कर रहे हो या नवीन कार्य में पूंजी लगाना चाहते हो तब भी आपके लिए शुभ रहेगा। क्या करें? स्व इच्छाओं से काम करना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन अपनों की सलाह लेकर थोड़ा सा और कामों में आगे बढ़ेंगे तो और अच्छा अवसर और लाभ मिलेगा और सुख भी मिलेगा। क्या ना करें? अपनों की उपेक्षा ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग सुनहरा, भाग्य आपकी पक्ष में लगभग लगभग पचपन साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। सिंह राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम जितनी आपकी श्रद्धा हो गेहूं को लाल कपड़े में बांध कर किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में देंगे तो आपके लिए उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि नवम भाव में चंद्रमा, नवम भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि कार्यों में सफलता चाहिए, धन की प्राप्ति चाहिए, परिवार में सुख शांति चाहिए और वर्चस्व की कामना आपके पास है तो बस एक काम आज बहुत जरूरी वो है संयम से कदम आगे बढ़ाना, अपनों को साथ लेकर चलना और सुनना अपनों की बहुत जरूरी है। अपनों की आवश्यकताओं पर भी ध्यान देना बहुत जरूरी है। यदि आज अपनों की बात मानकर थोड़ा सा मेहनत और परिश्रम किया तो धन की प्राप्ति भी होगी, कार्य में सफलता भी मिलेगी और समाज में आपका वर्चस्व भी बढ़ेगा। आज पारिवारिक संबंधों में मधुरता बनाए रखना आपके लिए बहुत आवश्यक है। बाकी गोचर पूरा के पूरा आज का दिन आपके लिए शुभ और मंगल में सफलता का संकेत दे रहे। खान पान के प्रति थोड़ा सा सचेत रहे तो और अच्छा रहेगा। विद्यार्थी हैं आप, युवा हैं, तो जिस तरह की घर योगायोग उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। और यदि आप जॉब कर रहे हैं इंजीनियरिंग लाइन में, टेक्नोलॉजी की लाइन में जॉब कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छा समय नजर आ रहा है। अपनी क्षमता को दिखाने का युवाओं को अच्छा मौका मिलेगा। क्या करें, बस थोड़ा सा वाहन आदि प्रयोग में सावधानी बरतें। क्या ना करें, अपनों अपनों का अनादर ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत रहे। कन्या राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत गणपति के श्री चरणों में दुर्वा अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं तुला राशि, अष्टम भाव में चंद्रमा और अष्टम भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। समय प्रतिकूल है, विशेष और विशेष कार्य और वार्ता को आज टालने का प्रयास करिएगा। अपने वाणी और व्यवहार में थोड़ा सा नम्रता रखिएगा। परिवार को साथ लेके चलिएगा, क्योंकि पारिवारिक सदस्यों का सहयोग नहीं मिल पाएगा। और लंबी यात्रा कितनी भी महत्वपूर्ण हो, स्वयं वाहन चलाकर नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा। आज शारीरिक कष्ट है, भागदौड़ है, कामकाज में उठापटक है, धन हानि की संभावना भी है और दुर्घटना हो सकती है। साथी थोड़ा सा ध्यान देना। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज का दिन बहुत ही सावधानी का है। वाणी पर संयम रखें, लापरवाही नहीं करें, अनैतिक कार्यों से दूर रहे और मेहनत करें, क्योंकि थाली में परोसकर कुछ नहीं मिलेगा। क्या करें, पारिवारिक वातावरण को संतुलन बनाए। क्या ना करें, अपने साथियों को नाराज ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में केवल चालीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। तुला राशि वालों, श्रद्धानुसार पके हुए चावल अपने हाथ से गरीब लोगों को खिलाएंगे तो कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि, सप्तम भाव में चंद्रमा और सप्तम भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर अनुकूल, आर्थिक समस्या और परेशानी से छुटकारा मिलेगा, आत्मबल बढ़ेगा, पारिवारिक सुख और सहयोग मिलेगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, उच्च अधिकारियों का सहयोग और मान और सम्मान में बढ़ोतरी होगी। आप विद्यार्थी युवा है, आज मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा, आसपास का सारा वातावरण आपके साथ रहेगा, मनो आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ मनोबल बड़ा मजबूत रहेगा। युवाओं को कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम का पूर्ण फल प्राप्त होगा और मनोकामना जरूर पूरी होगी। क्या करें, बहुत जरूरी है मन में मंगलमय कामना रखें, सोच सकारात्मक रखें, धर्म के प्रति थोड़ा सा रुझान बहुत भीतर में जीवदया होनी चाहिए। क्या ना करें, सट्टेबाजी से अपने आप से दूर रखें, सट्टेबाजी में धन ना लगाए। शुभ अंक दो, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। वृश्चिक राशि वालों, आज श्रद्धा अनुसार साबुत मसूर किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद महिला को दान में देंगे तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं धनुराशि की, छठे भाव में चंद्रमा और छठे भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। ग्रह गोचर अनुकूल और लाभदायक फलों का संकेत दे रहे हैं और ग्रह गोचर की अनुकूल दृष्टि की वजह से शुभ फलों की प्राप्ति भी होगी। पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने में सफल होंगे। कुटुंब परिवार का पूर्ण सहयोग मिलेगा। कारोबार में उन्नति के अवसर मिलेंगे। विरोधी परास्त होंगे और कोर्ट कचहरी के मसले आपके पक्ष में आने का प्रबल संकेत है। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, तो नक्षत्र गणना शुभ समाचारों का संकेत दे रही। मनोनुकूल रोजगार के साधन प्राप्त होकर जो विद्यार्थी बाहर जाकर अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा दिन है और शिक्षा के क्षेत्र में भी कुछ अच्छा करने का मौका मिलेगा। क्या करें? कार्य क्षेत्र पर पूर्ण नजर रखें। क्या ना करें? आत्मविश्वास में कमी ना होने दें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। धनराशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत आज तुलसी मैया के आगे शुद्ध देसी घी का दीपक जलाना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, पंचम भाव में चंद्रमा। पंचम भाव में चंद्रमा इस बात का संकेत दे रहा है कि काम तो बनेंगे, लेन देन के मसले भी हल आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेकिन उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है, चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है और सेहत के प्रति भी आपको सचेत रहना होगा। लेकिन यदि जो विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययनरत है, उन्हें अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। पारिवारिक वातावरण अच्छा रहेगा। स्वजनों के सहयोग से संतान पक्ष की जो चिंता है वो दूर होगी और आर्थिक पक्ष भी सुदृढ़ होगा। आप युवा हैं, आज आपको कैरियर के क्षेत्र में बहुत कुछ अच्छा करने का अवसर मिलेगा। एजुकेशन में तो सफलता है, कैरियर में भी अच्छा मौका मिलेगा। क्या करें? थोड़ा सा पारिवारिक आवश्यकताओं पर ध्यान दीजिए। क्या ना करें? वाणी और व्यवहार से किसी को कष्ट न पहुंचाए। शुभ अंक चार, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। मकर राशि वालों, आज मछलियों को भोजन कराएंगे तो बड़ा अच्छा। जहां भी तालाब में मछलियां हो वहां मछलियों को भोजन कराएगा, कष्ट और परेशानी में कमी आएगी। नमन बात करते हैं कुंभ राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रमा और चतुर्थ भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। रोहिणी नक्षत्र स्वामी स्वयं चंद्रदेव है। समय अनुकूल नजर आ नहीं रहा है चौथे भाव में। आज आज पारिवारिक वातावरण कलहपूर्ण होगा, परिवार का साथ नहीं मिलेगा। आज विवादित भूमि, भवन और वाहन के सौदे में आर्थिक पक्ष नुकसान का संकेत दे रहा है, सावधानी अपेक्षित। सरकारी अफसरों की नाराजगी हानि का कारण बनेगी। धन का अपव्यय है, परिवार में तनाव है और यात्रा से हानि और स्वास्थ्य भी प्रतिकूल रह सकता है कि चौथा चंद्रमा प्रतिकूलता का संकेत दे रहा है। आप विद्यार्थी हैं, युवा है, अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। व्यर्थ का भ्रमण, व्यर्थ की दोस्ती, अनैतिक कार्य आपको मुसीबत में डाल सकते हैं। क्या करें? पारिवारिक अनुकूलता बहुत जरूरी। क्या ना करें? सरकारी कार्य में व्यवधान उत्पन्न ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में केवल पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत रहे कुंभ राशि वालों। श्रद्धानुसार उड़द, साबुत उड़द गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि की, तीसरे भाव में चंद्रमा और तीसरे भाव में चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र में संचरण कर रहा है। समय उत्तम है। आपके काम करने की इच्छा शक्ति, आपकी युक्ति, आपका स्वभाव आपकी शक्ति आज आपको सफलता दिलाएंगे, आपका मनोबल बढ़ेगा, मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, विशेष कार्यों की सिद्धि मिलेगी, मित्रों और प्रियजनों से मिलने का अवसर प्राप्त होगा और सुख के साधन बढ़ेंगे। अपनों के साथ घूमने फिरने और मनोविनोद में आज का दिन व्यतीत होगा। आप विद्यार्थी, आप युवा हैं, शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास, मेहनत अच्छा, अच्छी सफलता ले जाएगी आपको। उम्मीद और आशाओं के नए पंख लगेंगे और परीक्षा परिणाम आपके अनुकूल रहेंगे। क्या करें, घर परिवार के शुभ और मांगलिक कार्यों में आपका कंधा से कंधा मिलाना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, कार्य क्षेत्र में लापरवाही ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, आज श्रद्धानुसार साबुत हल्दी किसी सुहागन स्त्री को जो जरूरतमंद है, गरीब है, उसको दान में देंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन कि मैंने आज तक कोई दबाव नहीं दिया कि मेरी बात को आप माने। हमेशा यही कहा कि नक्षत्र गणनाओं के आंकलन मैंने आपके सामने रखा है। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा, मानो न मानो ये आपकी मर्जी, क्योंकि विवाद नहीं, तर्क नहीं, ये मेरा आंकलन है, मैं दबाव नहीं डालता। मुझे अच्छा लगा, राष्ट्रहित की भावना से आपके सामने रख दिया, बाकी आपकी मर्जी। अब मैं आपको आज का एक सुंदर उपाय बताऊंगा। बहुत से बच्चों ने मुझे मैसेज किया, सब परीक्षा और प्रतियोगिता में उत्तम फलों की प्राप्ति का रहस्य क्या है। देखिए बच्चों, परीक्षा और प्रतियोगिता में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप धैर्यवान रहें, संतुलन आपका अच्छा होना चाहिए। धैर्य, संयम और संतुलन परीक्षा की सफलता की पहली सीढ़ी। अब आप चाहते हैं कि आपका बच्चा परीक्षा में सफलता हासिल करे, उसका मनोबल अच्छा रहे, मानसिक स्थिरता बनी रहे, उसे जब तक परीक्षा है तब तक नियमित रूप से दही का सेवन जरूर कराएं। थोड़ा सा हर रोज, जैसे आज आठ बजे दिया तो कल थोड़ा सा आठ बजे से पहले, परसों आठ बजे के बाद, मतलब दो चार मिनट का फर्क समय का जरूर है, लेकिन दही जरूर दें। मंगलवार दिन, मंगलवार के दिन किसी भी गरीब निर्धन महिला को गुड़ का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। और मंगलवार दिन हनुमान जी के मंदिर में लाल ध्वजा फहराना भी अच्छा माना गया। ये बहुत उत्तम फल मिलेंगे। और आप अपने बच्चे के गले में तीन मुखी रुद्राक्ष और गणेश रुद्राक्ष धारण कराना बड़ा उत्तम रहेगा। ये बहुत अच्छा माना जाता है एजुकेशन में सफलता के लिए। न माना रहे। तो बात करते हैं नुस्खों की। बहुत से लोगों ने कहा daati maharaj पित्त बहुत बनता है। भाई किसी भी तरह की बीमारी में डॉक्टरों से सलाह लेना बहुत जरूरी है। छोटे छोटे नुस्खे जरूर मैं बता दूंगा, लेकिन इलाज विशेषज्ञ से कराना बहुत जरूरी। यदि अम्ल पित्त ज्यादा बनता है तो शहद की दो या तीन बूंदे नींबू के रस में मिलाकर चाट जाइए। या तो एक चम्मच शहद ले लीजिए, उसमें दो तीन बूंदे, तीन चार बूंदे नींबू की डाल दीजिए और चाट के देखिएगा, चंद दिनों में पित्त से छुटकारा मिल जाएगा। न मना रहे। तब भी मेरा निवेदन है कि अधिकार आपके पास में है, मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे, शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।